चलिए आगे चलते हैं, आखिरी पड़ाव पर हैं। मैं आपसे पांच सवाल पूछूंगा, हर सवाल के साथ दो ऑप्शन दूंगा और उसमें से आपको एक चुनना है। तीसरा ऑप्शन है आप उसको पास कह सकते हैं।
नहीं नहीं, पास नहीं, मैं अपना जवाब दूंगा। चुनने की आदत मत डालिए, ये चुनना जनता का काम है, मेरा काम नहीं है।
चुनना है ना आपको जनता ने।
हाँ, जनता ने मुझे चुना है।
ये जो रैपिड फायर राउंड है, ये आप कई कई बार इसका दो दो बार आपने सामना किया है और जब आप पहली बार आप इसका सामना कर रहे थे आज से करीब सात साल पहले, और वो वीडियो करीब एक करोड़ लोगों ने अब तक देखा है, उसमें आपने पांच में से एक भी जवाब नहीं दिया था। दूसरी बार जब आप आए थे तो आपने पांच में से चार जवाब दिए थे और आपने कहा था कि यूं बुलाते रहिए, मैं आगे और इंप्रूव करूंगा।
नहीं, बहुत अच्छा किया मैंने जी।
पहला सवाल है, सीबीआई, ईडी और इनकम टैक्स, आपको क्या लगता है कि इसका ज्यादा इस्तेमाल कांग्रेस ने किया या बीजेपी ने?
दोनों ने किया, दोनों ने किया,
ज्यादा इस्तेमाल किसने किया?
दोनों ने किया, दोनों ने किया, नहीं दो, दोनों ने किया, दोनों ने किया, दोनों ने किया, बिल्कुल किया दोनों ने।
हाँ, दोनों ने किया, पर ज्यादा किसने किया?
कई मिसालें दे सकता हूं मैं आपको। जगन मोहन रेड्डी को जेल को जेल में किसने डाला? और वही जगन मोहन रेड्डी जब जेल में थे तो प्रणब मुखर्जी के लिए वोट मांगने के लिए किसने भिजाया था? मुझे जाना पड़ा। जगन मोहन रेड्डी जेल में गया, क्यों गया? आज भी बेचारा परेशान है। अब वो बेचारा परेशान है, दोनों से परेशान है अब तो।
ये बताइए कि बीजेपी में आपको कौन ज्यादा पसंद आते हैं नेता के तौर पर, प्रधानमंत्री मोदी या Amit Shah?
नहीं, मेरा भाजपा से एक आइडियोलॉजिकल डिफरेंस है, क्योंकि वो भाजपा नहीं है बल्कि आरएसएस की आइडियोलॉजी पर चलती है, तो इसीलिए आइडियोलॉजी की बुनियाद पर पसंद करना मुश्किल है, पसंद नहीं कर सकते। हाँ, प्रधानमंत्री हैं, हमारे देश के प्रधानमंत्री, उनकी इज्जत करना, इज्जत बराबर करेंगे, मगर ये पसंद का जो मामला होता है ना, ये ज़्यादा पर्सनल हो जा रहा है। ये आप लोग करते होंगे, मुझसे नहीं होता।
बड़ा मुद्दा क्या है, एनआरसी, सीएए या यूनिफॉर्म सिविल कोड?
सबसे बड़ा मुद्दा इस देश के लिए बेरोज़गारी, महंगाई, पेट्रोल की कीमतें आसमान को छू रही हैं, बीस करोड़ लोग बगैर खाना खाए सोते हैं। ये सबसे बड़ा मुद्दा है इस देश के लिए, जो बीजेपी भाग रही है इन चीज़ों से।
कुपोषण है, अशिक्षा है।
बिल्कुल है। एक एक लाख साठ हज़ार के करीब लोगों ने सुसाइड किया, सुसाइड किया 2021 में। ये बहुत बड़ा मसला है।
इन दो में से आप किसको प्रधानमंत्री के तौर पर देखना चाहेंगे 2024 चुनाव के बाद, केसीआर या नीतीश कुमार?
ये देश की जनता तय करेगी, देश की जनता तय करेगी कि किसको प्रधानमंत्री बनना है, नहीं बनना है। हाँ, रहा सवाल केसीआर से, केसीआर भी बड़े काबिल हैं,
केसीआर चुन लिया मतलब आपने यहाँ पर,
नहीं नहीं, काबिल है, मैंने कहा काबिल हैं, काबिल हैं।
आप उनको देखना चाहेंगे?
नहीं नहीं नहीं, ये देश की जनता तय करेगी, मैं नहीं तय करूंगा। मैं मैं कौन होता हूं तय करने वाला?
और ये सवाल जो है ये पिछली बार भी मैंने पूछा था सात साल पहले, आपने तब भी जवाब नहीं दिया था। मैं देख रहा हूं कि अब आप क्या करते हैं। मुस्लिमों का बड़ा हमदर्द कौन, समाजवादी पार्टी या तृणमूल कांग्रेस?
ममता बनर्जी ने आरएसएस की तारीफ की, अगर वही बात Asaduddin Owaisi कह देता तो क्या होता था पूरे देश में? सब चलाते, ये मुसलमान, ये मरने के बाद कब्रिस्तान में जगह मत दो, मगर वो बोल सकती हैं, वो बोल सकती हैं। हमदर्द कोई नहीं है। मुसलमानों को अपने ही दरमियान से अपना एक हमदर्द चुनना पड़ेगा। अगर उनको ओवैसी पसंद नहीं है मत छोड़ दीजिए, मगर आप पहचानिए उन लोगों को जो आपके नाम निहाद हमदर्द हैं। ये हमदर्द नहीं है, इनको सिर्फ आपकी वोट से मोहब्बत है और उससे ज़्यादा कुछ कुछ मोहब्बत नहीं है आपसे।
ओवैसी साहब, आपने हमें समय दिया, सभी सवालों के सीधे तिरछे आड़े सब जवाब दिए। और एक बात तो है कि सात साल पहले मैंने आपसे बात की, फिर छः साल पहले आपसे बात की, दो प्रेस कॉन्फ्रेंस किए, तो तलखी अभी भी है और आप इसे अच्छी बात मानते हैं। इसके साथ तालीम और तरक्की की भी बात हो, और पुरानी आदत भी अभी आपकी है, आप इस इंटरव्यू में भी देखिएगा, आप बहुत बार अभी भी बात करते हुए अपनी आंखें बंद कर लेते हैं। आपने पिछली बार मुझे बताया था कि आप सोचते हैं आंखें बंद करके, तो एक आध बार आप सोच के भी जवाब देते हैं, ये बहुत अच्छी बात है।
आपने बुलाया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू, आप तमाम का शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद। प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज इतना ही। अगले हफ्ते मिलेंगे एक और खास मेहमान से। तब तक देखते रहिए ABP news.
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।